इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे सस्ते स्मार्टफोन के वारे में जिसमें 12GV RAM, Snapdragon 855 Plus का powerful processor और 64 Megapixel के साथ में Quad Camera Setup देखने को मिलता है। बात करते हैं इसी सब काहानी को लेकर तो लेस गो। तो इस स्मार्टफोन है Realme की तरफ से latest Realme X2 Pro जिसमें Artificial Intelligence के साथ में Quad Camera Setup जोगी Ultra Image Stabilization Support के साथ में आता है उसमें Best Camera Smartphone of the Year का खिताब मिला है। फिर बात करते हैं दूसरे sensor की तो बो है 13 Megapixel का Telephoto Lens FY 2.5 aperture के साथ में जोगी 5X Hybrid Optical Zoom 20X Hybrid Zoom के साथ में आता है तीसरा sensor 8 Megapixel का Wide Angle Lens 115 Degree Field of View के साथ में FY 2.2 aperture इसमें दिया गया है और चौथा कैमरा 2 Megapixel का Portrait Lens देखने को मिलता है वे 2.4 aperture के साथ में कैमरा फीचर्स की बात करें तो Portrait, Panorama, AI, Beauty, AI, SDR, Boke, Effects और Electric Image Stabilization Support इसमें दिया गया है जहां पर वीडियो ग्राफिक की बात करें तो हम इसके rear कैमरा से 4K वीडियो शूट कर सकते हैं 30 और 60 frames per second पर वागी slow motion का भी option है इसमें हमें देखने को मलता है जहां पर 960 frames per second तक slow motion भी वीडियो में रिकॉर्ड कर सकते हैं कई सारे वीडियो फीचर्स भी दिये गए हैं जैसे की वीडियो वो के effects, super wide angle video, HDR video mode और short video mode के साथ साथ vlog video modes भी इसमें हमें देखने को मिलते हैं जहां पर बात आती है इसके front camera की तो 16 megapixel का selfie camera इसमें मौजूद है जो की electric image stabilization और super night escape support के साथ में आता है मनलब अच्छी खासी photo आप capture कर सकते हैं बाकी इंडिया का fast test charging smartphone है यह यहनकि 50 watt super book charging support के साथ में आता है तो इसमें हमें 7NM process technology पर काम करने वाला Qualcomm Snapdragon 855 Plus का processor देखने को मिलता है जो की Snapdragon 855 के मुकाबले 15% fastest performance देने में सक्षम है यहां पर बात करें operating system की तो Android 9P based color OS 6.1 पर यह smartphone काम करता है जब बात करें स्मार्टफोन की display को लेकर तो इसमें हमें देखने को मिलती है 6.5 इंचिस की full HD plus display जो की 90 Hz refresh rate के साथ में आती है Official HDR 10 Plus Certification और TUV Rindland Certification के साथ में आती है यानकि हमारी आखोंगी जो सुरक्षा है बिल्कुल बरकरार और मजबूत रहने वाली है याँ पर आती है बात स्मार्टफोन में security को लेकर तो इसमें हमें देखने को मिलता है In screen, fingerprint, scanner और AI support के साथ में face analog जो की company की तरफ से ऐसा कहना आएगी पॉइंट 2-3 second में हो जाएगा analog बागी कुछ नई चीजों के वारे में बात करें तो ये स्मार्टफोन आता है बैपर cooling system के साथ में जो की heating problem से आपको बचाएगा और gaming या फिर multitasking करते वक्त आपको और आपके smartphone को रखेगा cool इसके साथ साथ इसमें हमें देखने को मिलता है tactile engine motor जो की gaming experience को और भी बहतर बनाने में काम करेगा और यहाँ पर sound quality को और भी बहतरीन करने के लिए इसमें हमें देखने को मलता है dual stereo speakers और Dolby Atmos का support इसके साथ साथ स्मार्टफोन मजबूत भी काफी है मलब 3D glass design देखने को मलती है बागी स्मार्टफोन के दोनों side में हमें देखने को मलता है 12GV RAM 256GV वाले जो storage है उसकी कीमत है 33,999 रुपय है मलब अब तक का सबसे सस्ता और flagship smartphone है कमी की बात करें तो इसमें कमी तो नहीं कह सकते है मलब इसका जो storage है वो non expandable है इसे थोड़ी सी कमी कह सकते हैं बागी FM radio देखने को नहीं मिलता है अलागी कोई सुनता भी नहीं है इतना तो यहीं सब कुछ था इस smartphone के बारे में like, share, subscribe किये बगर तो मत जाना भाई साब आशा करते हैं वीडियों आपको पसंद आई होगी अगर नापका कोई सवाल या suggestion है तो जरूर दर्शाय अपनी चागो comment section में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद very much